नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विभिन्न भर्तियों के बारे में सभी जानकारियां दी जाती हैं, चाहे वो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा आयोग की कोई भर्ती हो या उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की कोई भर्ती हो, रेलवे की हो, बैंक की हो या एसएससी की हो। उसी क्रम में आज के इस वीडियो में भी हम लोग बात करेंगे यूपी ट्रिपल एससी की और शिक्षक भर्तियों की। यूपी ट्रिपल एससी की एक मीटिंग हुई है सत्ताईस तारीख को, कुछ चर्चा उसमें हुई है और उसकी चर्चा मैं आपको इस वीडियो में करूंगा। सबसे बड़ी बात यह है कि विद्यार्थी पूछ रहे थे कि सर जनवरी में कौन सी भर्ती आएगी, तो जनवरी के महीने में दो भर्तियां आ सकती हैं, दो नई भर्तियां आ सकती हैं, जिनमें से एक दूसरी भर्ती हो सकती है नई जूनियर असिस्टेंट भर्ती की, जिसकी परीक्षा चार तारीख को हो रही है, उसी की एक और नई वैकेंसी जनवरी के महीने में आ सकती है। पदों की संख्या लगभग साढ़े छः सौ तक हो सकते हैं। इस भर्ती में कुछ काम अभी बाकी है और अगर वो काम कंप्लीट हो जाता है तो 20 तारीख के आसपास आपकी ये भर्ती आ सकती है। लगभग 9 से 10 विभागों की ये इकट्ठा भर्ती है, आ रही है और इसकी जो योग्यता इत्यादि है, जो सिलेबस इत्यादि है, वो सेम उसी तरीके से रहेगा जिस तरीके से पिछली भर्तियों का अभी तक रहा है। साक्षात्कार इस बार भी नहीं होगा। अब बात कर लेते हैं वीडियो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की। ये मामला बहुत बुरी तरह फंस गया था। इसमें बहुत सारे विद्यार्थियों की जांच हो रही थी, 136 विद्यार्थियों की जांच तो हो ही रही थी, जिनकी मूल ओएमआर और कार्बन कॉपी में अंतर था, उन विद्यार्थियों की जांच हो रही थी। और उसके बाद से जैसे ही शिकायत मुख्यमंत्री के पास पहुंची, आयोग के पास पहुंची, तो पूरी कॉपियां फिर से चेक की गई हैं और फिर से जांच हुई है। अब वो जांच फाइनली कंप्लीट हो गई है और ऐसी संभावना है कि जनवरी के लास्ट वीक में या फरवरी के फर्स्ट वीक में इन अभ्यर्थियों का वीडियो का जो रिजल्ट आया था, इनका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है और नियुक्ति की प्रक्रिया आगे बढ़ेगी। इसके बाद में एक और सूचना है लोअर 2019 के परिणाम को लेकर के। लोअर 2019 का जो परिणाम है वो लगभग बन करके कंप्लीट हो गया है। उसमें जो जांच हो रही है वो कार्बन कॉपी और ओएमआर, इसका मिलान हो रहा है, वो भी लगभग होने को आया है और थोड़ा सा बचा, जैसे ही वो हो जाएगा उसके बाद में एक, उसके बाद में एक और काम है, वो है नॉर्मलाइजेशन को लेकर के। नॉर्मलाइजेशन और मूल्यांकन थोड़ा सा काम बचा है और ऐसी उम्मीद है कि जनवरी के लास्ट में ये काम भी कंप्लीट हो जाएगा और 15 फरवरी के अंदर अंदर लोअर 2019 का जो परिणाम है ये आपका आ सकता है। एक सूचना और लेखपाल भर्ती के बारे में विद्यार्थी बहुत ज़्यादा पूछते हैं। लेखपाल की जो भर्ती है अभी उसमें टाइम लग रहा है, कुछ बदलाव हो रहे हैं कि चकबंदी जो लेखपाल है और राजस्व लेखपाल, इसको मिला करके विज्ञापन जारी किया जाए या ना जारी किया जाए, जो भी चीज़ें हों, अभी चकबंदी लेखपाल भर्ती आपकी रुकी हुई है, इसके बारे में कोई भी चर्चा नहीं हुई मीटिंग में और इसके बारे में अभी कोई भी जानकारी नहीं मिल पाई है। लेखपाल भर्ती के बारे में जब भी कोई जानकारी होगी, कुछ भी हलचल देखने को मिलेगी, आपको इस चैनल के माध्यम से बता दिया जाएगा।
अब बात कर लेते हैं शिक्षक ग्रेड शिक्षक भर्ती की। बहुत सारे विद्यार्थी इस भर्ती के बारे में पूछते रहते हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ये भर्ती है, इसने तेरह विषयों का परिणाम जारी कर दिया और दो विषयों का परिणाम रोक दिया, एलटी के सामाजिक विज्ञान और हिंदी का। अब विद्यार्थी लगातार ये प्रश्न पूछते हैं कि सर कहीं इन दो विषयों का परिणाम रद्द तो नहीं कर दिया जाएगा, कि इन विषयों का जो परिणाम है वो रद्द तो नहीं हो सकता। तो मैं आप लोगों को बता दूँ, जहाँ तक मेरी जानकारी है, मेरी पहुँच है और मेरे सूत्र हैं, तो LT ग्रेड सामाजिक विज्ञान और हिंदी का जो परिणाम रद्द होने की सूचना है वो बिल्कुल निराधार है, बिल्कुल निराधार है। असल में लोक सेवा आयोग किसी विवाद में पड़ना नहीं चाहता, इस वजह से ये रिजल्ट अभी जारी नहीं हो रहा है। और आप लोगों को मालूम है कि पूर्व परीक्षा नियंत्रक अंजू कटियार की अभी जमानत भी नहीं हुई है। केस डायरी में जो बातें हैं वो ऑफिशियली लोक सेवा आयोग को नहीं मिली है। हालाँकि लोक सेवा आयोग को पता है कि उसमें क्या लिखा है और क्या नहीं लिखा है, ये हम सबको पता है और आपको भी पता है। तो जैसे ही ऑफिशियली या वैध तरीके से इनके पास केस डायरी आ जाती है तो ये सामाजिक विज्ञान और हिंदी का जो परिणाम है वो जारी हो जाएगा। और एक बात तो ये कि LT ग्रेड के जो रिजल्ट अभी आया था तेरह विषयों का, आ, उनकी अब, उन अभ्यर्थियों से एक वीडियो मैंने कल अपलोड किया था, जिसमें प्रतियोगी छात्र मोर्चा के जो संयोजक हैं विकी खान, उन्होंने अपील की थी और सेम वही अपील भी किया है प्रतियोगी छात्र मोर्चा के जो अध्यक्ष हैं शेर सिंह ने। आइए देखते हैं उन्होंने क्या अपील की है।
चलते ही आंदोलन का आरंभ कर देंगे। बहुत ही जल्द हम लोग क्रमिक अनशन शुरू करेंगे। अगर पुलिस हमको उठाती है तो पुलिस से इस बार हम लोग सीधा यही कहेंगे कि अगर हमको उठाया जाए तो हमको छोड़ा ना जाए, हमें जेल में डाल दिया जाए और जेल जाके अपने रिजल्ट की लड़ाई हम लोग लड़ते रहेंगे। साथियों,
तो इनका कहना है कि LT ग्रेड शिक्षक भर्ती के लिए प्रतियोगी छात्र मोर्चा फिर से एक विशाल आंदोलन, धरना प्रदर्शन उसी तरीके से करेगा इन दो विषयों के लिए जिस तरीके से अभी तक करता आया है। पिछले तेरह विषयों के लिए जो किया था वही सब अभी फिर से शुरू होगा। हालाँकि प्रतियोगी छात्र मोर्चा के पास ऊपर काफ़ी दबाव है, पुलिस का, प्रशासन का, कई चीज़ों का दबाव है, उसके बावजूद भी ये जो आपका धरना प्रदर्शन है फिर से शुरू होने वाला है।
धारा 144 के चलते हम लोग आंदोलन नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन मैं आप सभी हिंदी और सामाजिक विज्ञान के साथियों को यह बताना चाहता हूँ कि आप लोग घबराइए मत। हमारे संगठन की बहुत ही जल्द बैठक होगी और हम धारा 144 के चलते ही आंदोलन का आरंभ कर देंगे। बहुत ही जल्द हम लोग क्रमिक अनशन शुरू करेंगे। अगर पुलिस हमको उठाती है तो पुलिस से इस बार हम लोग सीधा यही कहेंगे कि अगर हमको उठाया जाए तो हमको छोड़ा ना जाए, हमें जेल में डाल दिया जाए और जेल जाके अपने रिजल्ट की लड़ाई हम लोग लड़ते रहेंगे। साथियों साथियों, जो मेरी मुख्य अपील है जो एलटी में चयनित छात्र हैं, उन साथियों से मेरा एक निवेदन और मेरी अपील है। आप सभी को पता है कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने आगामी दो जनवरी से इंटरव्यू की प्रक्रिया चालू कर दी है और हमारे तमाम साथी जो एलटी में भी चयनित हैं और उनका इंटरव्यू कॉल हुआ है। तो ये मुहिम हमारे संगठन के पदाधिकारियों द्वारा शुरू की गई थी कि एक व्यक्ति एक पद की जो मुहिम थी, उस मुहिम को आगे बढ़ाते हुए।
इनका कहना है कि जिन विद्यार्थियों का LT GRADE शिक्षक भर्ती में चयन हो गया है, वो माध्यमिक की जो इंटरव्यू है वो छोड़ दें। जिस तरीके से उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में परंपरा शुरू हुई थी, अभी लोक सेवा आयोग ने एक विज्ञप्ति जारी किया था और कहा था जिनका पीसीएस में चयन हो गया है या किसी अन्य भर्ती में चयन हो गया है, वो समीक्षा अधिकारी, समीक्षा सहायक समीक्षा अधिकारी से अपनी दावेदारी वापस ले लें। तो ये एक सराहनीय और अनुकरणीय एक परंपरा है और इसको सभी विद्यार्थी करें तो ज़्यादा अच्छा होगा, जिससे सभी विद्यार्थियों को नौकरी मिल सके, एक व्यक्ति और एक नौकरी। तो ठीक है दोस्तों, फिलहाल ये हो गई आज की अपडेट और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें।
जो हमारे साथी एलटी में चयनित हो गए हैं और माध्यमिक में इंटरव्यू के लिए बुलाया गया है साथियों, तो आप लोग इंटरव्यू कतई न जाएं।
अगर ये सूचनाएं आपको अच्छी लगती हैं तो वीडियो को लाइक कर दें। जिन मित्रों ने चैनल को सब्सक्राइब न किया, सब्सक्राइब कर लें।
मैं आप लोगों से इसलिए निवेदन करना चाहता हूं, सोचो अगर।
पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।